गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में नासिक की गुफाओं का वर्णन करेंगे और नासिक की गुफाओं में भी जो पांडवलेणी गुफाएं थी उनके बारे में पढ़ेंगे। तो नासिक की गुफाएं पढ़ने से पहले भी हमने काफ़ी कुछ इतिहास में पढ़ा है जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हमने पढ़ी हैं। तो देखिएगा, पढ़ते हैं नासिक की पांडवलेणी गुफाएं। और आप लोगों से हमारी रिक्वेस्ट है कि आप आप हमारे YouTube channel India oldest को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नई नई जानकारी इतिहास से संबंधित प्राप्त हो सके। ठीक है, तो चलिए देखते हैं नासिक की पांडव लेनी गुफाएं। नासिक गोदावरी नदी तट पर स्थित एक प्रसिद्ध बौद्ध स्थल था। यहाँ कुल सत्रह गुफाएं खोदी गई, जिनमें एक चैत्यगृह तथा शेष सोलह विहार गुफाएं हैं। प्रारंभिक विहार हीनयान मत से संबंधित हैं। सबसे प्राचीन छोटे आकार का है। इसका भीतरी मंडप वर्गाकार है। इसके तीन और दो दो चौकोर कक्ष बने हैं। बाहरी मुख मंडप में आठ पहलू दो स्तंभ बने हुए हैं। गुहा में अंकित एक लेख से पता चलता है कि सातवाहन नरेश कृष्ण, जो ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी में था, ने इसका निर्माण करवाया था। तीन बड़े गुहार विहार क्रमशः है नहपान, गौतमीपुत्र शातकर्णि तथा यज्ञश्री शातकर्णी के समय के हैं। इन सब के जो सातवाहन शासक हैं, इन सब के बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं, तो हमारी प्लेलिस्ट में जाके वहाँ पे आप इनके वीडियोस देख सकते हैं। गौतमी पुत्र के विहार में अठारह कमरे हैं। इसके बरामदे में छह अलंकृत स्तंभ हैं, जिनके शीर्ष पर वृषभ, अश्व, हाथी आदि पशुओं की आकृतियां बनी हैं। यज्ञश्री के विहार का विशाल मंडप इकसठ फुट लंबा है। भीतर तथा बाहर की ओर इसका विस्तार क्रमशः है चौवालीस फुट तथा सैंतीस फुट है। इसके तीन आठ कक्ष बनाए गए हैं। ठीक है, मंडप के पीछे गर्भगृह तथा उसके सम्मुख दो अलंकृत स्तंभ बनाए गए हैं। इसी में आसीन मुद्रा में बुद्ध की एक बड़ी प्रतिमा भी उत्कीर्ण है, इन जिसके अगल बगल अनुचरों की आकृतियां हैं। यहाँ अंकित एक लेख के अनुसार इस गुहा का निर्माण वासु नामक किसी महिला ने करवाया था। वह संभवतः यज्ञश्री के सेनापति की पत्नी थी। नासिक की अन्य गुफाएं महायान मत से प्रभावित हैं। नासिक गुहा विहारों में बना एकांकी चैत्य संभवतः ईसा पूर्व पहली शताब्दी के मध्य उत्कीर्ण करवाया गया था। इसके भीतरी मंडप में सीधे स्तंभ लगे हैं तथा दुतल्ला मुख मंडप वास्तुकला का सुंदर नमूना प्रस्तुत करता है। नीचे के तल्ले में गोल प्रवेश द्वार तथा ऊपरी तल्ले में बड़ा झरोखा बनाया गया है।
यहाँ उत्कीर्ण लेखों में दानकर्ताओं के नाम दिए गए हैं। मंडप के चौकोर स्तंभों पर चौकोर अंडभाग के ऊपर अत्यंत सुंदर तथा कलात्मक मूर्तियां उत्कीर्ण की गई हैं तथा स्तंभों को नीचे पूर्ण कुंभों में बारीकी के साथ नियोजित किया गया है। नासिक चैत्यगृह को पाण्डुलेण कहा जाता है। इसमें एक संगीतशाला भी बनाई गई है। चैत्य के प्रवेश द्वार की परिष्कृत कला से यह सूचित होता है कि इसका निर्माण अत्यंत निपुण कलाकारों द्वारा किया गया था। ठीक है, तो ये हमने इस वीडियो में नासिक जो गुफाएं हैं जिनको पांडुलेणी गुफाएं कहा जाता है उनके बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार से हम इतिहास विषय से संबंधित जो परीक्षा में जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनसे संबंधित हम आपको वीडियोस दिखा दिखाएंगे। तो आप बने रहें YouTube channel India old days पे।